कि वाश्कार दोस्तों स्वाइफस के न्यूज और अपडीट्स में आप सभी का स्वागत एक और जरूरी जानकारी जो अभी अभी फाइनल आंसर की रिलीज हुई है वहां से एक क्वेशन जो इवनिंग शिफ्ट का है उसमें करेक्शन मतलब एक से ज़्यादा ऑप्शन सही है ऐसा हम कह सकते हैं इसका मतलब पहले आंसर को चौब दिया गया था इस बार एक और आंसर को accept किया गया है ऐसी स्थिती, इवनिंग शिफ्ट के पेपर में देखने को मिलती है, यह देखते हैं, question क्या है, so this is that question, यह है वो question, question ID 703544, right, इसमें यह दोनों ही जो जवाब हैं, वो सही है, क्यों, जब हमने discussion किया था, उसमें भी बात हुई थी हमारी, कि यह कैसा knowledge अभी, ऐसा कैसा ग्यान मेरे समझ नहीं आ रहा, मैं तो ऐसी पढ़ाता हूँ, क्या बोल रखा है, which one of the following statement is not correct, photosynthesis के बारे में कौन सी बात सही नहीं है, light reaction takes place, हाँ, सब उसी पे चलता है, सही बात है, ATP और NDPH, दोनों थालेकोईड मिमरेन पर बनते हैं, यह तो बड़ी गडबड सी बात है, अगर बात कर रहे हो, ATP की, तो वो भी स्ट्रोमा में बन रहा है, NDPH वो भी स्ट्रोमा में बन रहा है, मिमरेन पर नहीं बन रहा है, मिमरेन के उपर कहना तो गडबड हो जाएगा, क्योंकि आप कह रहो कि FAD is present in a stroma, side या stroma के अंदर है, उसके बाद FNR भी stroma के अंदर है, तो फ टलकॉइड मेंबरेन, हाँ, ठीक है, जो टलकॉइड मेंबरेन है, उसी का, extended part है, उसी का interconnected portion है, फिर आगे बात होती है कि NDP is produced during the carbon reaction by enzyme in stroma, NDP produced during carbon reaction, carbon reaction, काउन सा carbon reaction, अगर आप carbon reaction की बात कर रहे हो, इसका मतलब आप डाक रेक्शन की बात कर रहे हो, डाक रेक्शन के दौरान NDP नहीं बनता, वहां खर्च होता है, यह बात भी गलत थी, तो finally इस बात को मान लिया गया है, और बहुत अच्छी बात है कि अगर आपने में से कोई भी जवाब दिया है, तो आपका जवाब सही है, और marks आपको मिलने वाले हैं, इसके अलाबा कोई option अगर आपने select कर रख था, तो फिर marks नहीं मिलेंगे, और marks क्यों मिलेंगे, आपका concept ही सही नहीं है, ठीक है, so thank you, thank you so much, happy learning to all my dear students, चनल पर नए हो तो ऐसे बहुत सारे updates आते रहते हैं, और सारे latest updates, सारे unique updates यहीं पर मिलेंगे, so channel को subscribe करकर रखिए, और bell icon press करकर रखिए, हो सकता है कि आपको इन सा सारे updates न सारी जानकारियों से बहुत सारा exam में फायदा हो, so thank you, thank you so much, happy learning.